हेलो एन्स वागत करता हूं आप सुबको तो आज मैं बहुत सिंपल चीज आपको बता रहा हूं और आप सोचेंगे भी बिल्कुल भी सिंपल चीज हम कुई बता रहे हैं हां, रेगुलर्ली हम सब लोग एक काम करते रहते हैं हर दिन हम हाथ होते हैं लेकिन आज हम प्रपर त करके हम बहुत हथ तक प्रेवेंट कर सकते हैं उससे हम बच सकते हैं तो उस चीज को हम दिखाने के कुछिज करेंगे कि हम प्रोपर वे में कैसे अपना हाथ दो के उस चीज से बच सकते हैं क्यों कि क्या होता है कि जो हम हाथ जो होता है अपने मुह में टच करते हैं आख में नाक में टच करते हैं इसी से ही भाइरस फेल जाता है तो अभी मैं दिखाऊंगा आपको तो सबसे पहले अपने हाथ को थोड़ा सा भीगो लेना है है ना भीगो लेने के बाद आप कुछ भी चीज यूज कर सकते हैं साबुन यूज कर सकते हैं आप टेटल यूज कर सकते हैं साबून यूज़ कर सकते तो मैं यहां पर साबून यूज़ कर रहा हूँ पहले साबून आप इस तरह से लगा लेंगे प्रोपर तरीके से साबून लगा लेंगे साबुन लगा लिया और आपको सबसे पहले इस तरह से आपको रव करना है आगे के तरफ हाथ के इस तरह से रव करेंगे उसके बाद हाथ के पीछे तरह रव करना है इस तरह से इसमें आपने रव किया और इसको इस तरह से रव करना है ठीक है हमने रव किया उसके बाद का इस तरह करेंगे ज्स तरह की का घुटिन हवाइख जो अंधोछ यह नाखुन जो इना जो इस तरह से आ GO सब करेंगेगे अच्छे से ठीक है नाखुन को हम इस तरह से साब करेंगे इस तरह से नाखुन को साब करेंगे ओके और लास्ट टेव हमारा क्या है जो कलाई है इस तरह से हम कलाई को भी साब कर लेंगे तो इस तरह से हम प्रोपर वे में हमको हाथ दोना है और हाथ दोने से हम बहुत हद तक जो भायरस फैल रही है उससे हम बच सकते हैं यह है प्रोपर वे में हम हाथ दोके अब इसको अब पोच लिजेगा अच्छी से ठीक है तो इसी सरह से हमको हाथ दोना है